गुद आफ्टरनून क्लास, तोडिस यॉर क्राफ्ट क्लास, और आज हम इसको, यह मैंने A4 सीट है, A4 सीट के दो पीसिस कर लिये हैं, और उनको मिडल से क्या क्या फोल्ड किया है, ठीक है, मिडल से फोल्ड करने के पाद, हम क्या करेंगे, दोनों उसमें जो फोल्डिट है, पोल्ड साइट से हम लोग उसको, एक ट्रैंगल के सेप में, लाइन ड्रॉ कर लेंगे, दोनों में, ठीक है, और एक, जैसे क्रिस्मस ट्री के, एक छोटा-छोटा ट्रैंगल बाहर के तरफ कर लेंगे, उसके बाद हम इसको अंदर के तरफ एक तम बढ़ी ऐसे, और इसको लाइन में एक तम, ठीक है, सबसे पहला हम इसकी कटिंग कर लेते हैं, और सेम तो सेम हम दूसरे पैटर्न की भी कटिंग कर लेंगे, इस तरीके से हमारा क्रिस्मस ट्री, हम लोग बहुत एजी तरीके से क्रिस्मस ट्री बना लेंगे, यह देखिए, ठीक है, ऐसे हम इसकी पीसिस पर निकाल लेते हैं इस पर, और इस पर लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, सेम, ठीक है, अब इसकी भी कटिंग कर लेते हैं, देखिए, दोनों पीसिस निकल चुके हैं, और अब हम इनको क्या करेंगे, फोल्ड करेंगे, फोल्ड करने से पहले हम इसका एक पीस और निकाल लेते हैं, आईए, एक और सीट पर मैंने ऐसी कटिंग किये हैं, और इसका कट मै निकाल लेती हूं, देखिए, टूपीसिस के साथ मैंने एक पीसिस और काट लिया हैं, और अब हम इनको पेस करेंगे, हम इस ट्री को हमने 3D बनाना है तो 3D के लिए हम क्या करेंगे हम एक पार्ट इसका पेस करेंगे उस फाइब कोल की हल्प से मैंने एक पार्ट को अच्छे से पेस कर लिए ठीक है अब इस वाले पार्ट पर मैं दोनों उसके से उपराले पार्ट को अच्छे से पेस्ट करूंगे और इस तरीके से हमारा यह ट्री वाला पार्ट इसमें बन लिए है इस तरीके से हमारा 3D क्रिस्मस ट्री राड़ी हो गया है और इसको हम डेकुरेट के लिए स्टोन्स और कुछ लीटर हम लोग यूज़ कर सकते हैं जो स्टोन है हम इसका यूज़ करेंगे और सबसे उपर हम क्या करेंगे एक बड़ा वाले स्टार्ट लगाएंगे इसको हम ऐसे और इस पर हम स्टोन्स इसकिए करेंगे ahead लेते हमारे क्रिस्मस ट्रेन टम डाकुरइट हो गया है और इसको हम फाईल में पेस्स करेंगे हमने कैसे करना है नीचे प्लेन लेना और उसको ऐसे पेस्स करना है ठीक इस तरीके से हमारे सारुसमें अच्छे से श्टोन में दिखेंगे दिखिए देखिए आपने उसको फाइल में पेस्ट करना और पेस्ट के चारों तरफ आउटलाइन करना है और डेट मेंसिन करना है ठीक है आज के लिए इतना ही और क्रिस्मस ट्री बनाईए और इंजॉय करिए